अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, बेटा आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी 1st year chemistry Rawalpindi board group number 1 का पेपर। Objective part already upload हो चुका है, आपको चैनल पे मिल जाएगा। Subjective पार्ट टोटल हमारे पास 68 मार्क्स का है और ऑब्जेक्टिव पार्ट हमारे पास 17 मार्क्स का है। Subjective पार्ट देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 है, जिसमें हमारे पास 12 क्वेश्चंस गिवन है, जिनमें से 8 क्वेश्चंस आप लोगों ने अटैम्प्ट करने हैं। हर क्वेश्चन हमारे पास 2 मार्क्स का होगा, 8 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं तो टोटल 16 मार्क्स का आपका क्वेश्चन नंबर 2 बन जाएगा। क्वेश्चन कौन कौन से आए हैं स्क्रीन पे पेपर चल रहा होगा, आप लोग रीड कर सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। और जिन स्टूडेंट्स का सेकंड टाइम पेपर है वो फर्स्ट टाइम वालों का बहुत अच्छे से पेपर देख के जाएँ, यही क्वेश्चन आपके पेपर में रिपीट करके पूछे जा सकते हैं। इनमें लॉन्ग क्वेश्चन भी इंक्लूड होंगे और शॉर्ट भी और mcqs भी। तो आप लोग तमाम बोर्ड्स के फर्स्ट टाइम का पेपर बहुत अच्छे से देख के जाएँ। नेक्स्ट आ जाएँ क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 3 में भी हमारे पास 12 क्वेश्चंस गिवन है, जिनमें से 8 क्वेश्चंस आप लोगों ने अटैम्प्ट करने हैं। हर क्वेश्चन हमारे पास 2 मार्क्स का है, तो टोटल क्वेश्चन नंबर 3 जो है 18 मार्क्स का बन जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आ जाएं क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे पास, उसमें हमारे पास 9 क्वेश्चंस गिवन है, जिनमें से आप लोगों ने 6 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा तो टोटल 12 मार्क्स का क्वेश्चन नंबर 4 बन जाएगा। क्वेश्चन कौन कौन से आए हैं स्क्रीन पे पेपर चल रहा होगा, आप लोग रीड कर सकते हैं। उसके बाद आ जाए सेक्शन 2 यानी कि लॉन्ग क्वेश्चंस की तरफ। लॉन्ग क्वेश्चन में आप लोगों के पास 5 क्वेश्चंस गिवन है। हर क्वेश्चन का ए और बी दो पार्ट्स पर मुश्तमिल है। एक क्वेश्चन आप लोगों के पास 8 मार्क्स का है, 3 क्वेश्चंस आप लोगों ने 5 में से अटैम्प्ट करने हैं तो 24 मार्क्स के आपके लॉन्ग क्वेश्चन बन जाएंगे। अब क्वेश्चन नंबर 5 है तो उसका ए और बी पार्ट आप करेंगे, फिर वो आपका एक क्वेश्चन इंक्लूड होगा और वो आपके पास 8 नंबर का होगा। इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। All the best students for your exams. अल्लाह हाफिज़।